है। एक क्लासरूम लगभग 300 स्क्वायर फीट का है। ये घोटाला 2000 करोड़ रुपए से 2000 करोड़ प्लस का घोटाला है।
चुनौती देके कहना चाहता हूँ भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष को भी, मनोज तिवारी जी को और उनकी तमाम पार्टी को, कि अगर 2000 करोड़ रुपए के घोटाले का आरोपी दिल्ली में खुला घूम रहा है तो इससे ज़्यादा शर्मनाक आपके लिए और क्या हो सकता है। अगर मनीष सिसोदिया ने 2000 करोड़ का घोटाला किया है तो हिम्मत है तो अरेस्ट करिए।
नमस्कार दोस्तों, सलाम वालेकुम, गुड आफ्टरनून। केंद्रीय विद्यालय रानीखेत में जब मैं पढ़ता था अस्सी के दशक में, मुझे याद नहीं कौन सी कक्षा में मैंने एक संस्कृत का श्लोक पढ़ा था जो आज मुझे, आज तक भी मुझे कंठस्थ है। केंद्रीय विद्यालय में central board of secondary education के नियमानुसार कक्षा आठ तक शायद संस्कृत कंपलसरी थी। बहरहाल वो श्लोक है, न चोर हार्यम न च राज्य हार्यम न भ्रातृभाज्यम न च भारकारी। न चोर हार्यम न च राज्य हार्यम न भ्रातृभाज्यम न च भारकारी, व्यव्ये कृते अवर्धत नित्यम विद्याधनम सर्वप्रधानम। विद्या रूपी धन की महिमा इस श्लोक में कही गई है कि इसे ना राजा चुरा सकता है, ना भाई बांट सकते हैं, ना ये ज़्यादा भारी है, ना इसे चोर ही चुरा सकता है। और ये एक ऐसा धन है जिसका जितना व्यय करो, जितना उसको बांटो, ये उतनी ही बढ़ती है। आज ये श्लोक लगभग तीन दशक बाद मुझे यकायक ही याद आ गया। और याद क्यों आया? याद इसलिए आया कि इन दिनों चूँकि दिल्ली में विधानसभा के चुनाव मात्र छः माह बाद होने जा रहे हैं, तो दिल्ली में राजनीति हर मुद्दे पर गरमा रही है। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष मनोज तिवारी ने पिछले दिनों दिल्ली सरकार के उप मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया पर और आम आदमी पार्टी की सरकार पर एक बड़ा आरोप लगाया। आरोप ये लगाया, आप सब जानते हैं कि जो आम आदमी पार्टी की सरकार दिल्ली में शिक्षा पर काम कर रही है, उसकी बड़ी-बड़ी बातें कर रही है, उन सबको फार्स बताते हुए, धोखा बताते हुए मनोज तिवारी ने श्री मनीष सिसोदिया पर 2000 करोड़ रुपए के घोटाले की बात कही। तिवारी जी का तर्क है, वो कहते हैं कि ये जो, अ, स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर में सुधार की बात मनीष सिसोदिया जी कर रहे हैं या आम आदमी पार्टी कर रही है, ये दरअसल में एक बहुत बड़ा भ्रष्टाचार का मुद्दा है जिसमें कि 800 करोड़ रुपए, मात्र 800 करोड़ रुपए में बनने वाले नए स्कूल स्कूल के नए कमरे जो हैं वो एक्चुअल में 2800 करोड़ रुपए में बनाए गए। उन्होंने कुछ तथ्य दिए, कुछ आंकड़े दिए, कुछ जानकारी देने का प्रयास किया। एक आरटीआई का जिक्र उन्होंने किया है कि हमने ये पता किया, ये त, ये केवल मात्र 800 करोड़ रुपए में ये कमरे बन जाते यदि यदि ईमानदारी से नियमों के अनुसार इस काम को मनीष सिसोदिया जी या शिक्षा विभाग या आम आदमी पार्टी की सरकार करती। ये दावा है मनोज तिवारी का। मनोज तिवारी जी यह भी दावा कर रहे हैं कि उनके पास ऐसे भी तथ्य हैं जो वो आने वाले समय में मनोज तिवारी जी के पास कुछ ऐसे दस्तावेज हैं या जल्दी आने वाले हैं जिससे वो ये प्रमाणित करेंगे कि जो ये 2800 करोड़ रुपए के ठेके स्कूलों के पुनर्निर्माण के लिए या नए कक्ष बनाने के लिए दिए गए हैं, वो मनीष सिसोदिया जी या आम आदमी पार्टी से जुड़े लोगों को दिए गए हैं या मनीष सिसोदिया जी के रिश्तेदारों को दिए गए हैं। तो आइए आज इस पर कुछ मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा, अपने विचार देना चाहूँगा। आम आदमी पार्टी के बारे में लगातार भ्रामक बातें बजरिए media, social channel, social media फैलाई जाती रही हैं और जब से अन्ना आंदोलन से निकले आम आदमी पार्टी के नेतृत्व ने दिल्ली की सत्ता पर अविश्वसनीय तरीके से कब्जा कर लिया है, तब से स्थापित राजनीतिक दल उन पर भ्रष्टाचार से लेकर नाना प्रकार के आरोप लगाते रहे। मेरा श्री मनीष सिसोदिया, श्री अरविंद केजरीवाल, श्री संजय सिंह जी, डॉक्टर कुमार विश्वास वे अन्य साथियों से परिचय अन्ना आंदोलन के दौरान हुआ, जो घनिष्ठता में बदला। अन्ना आंदोलन के दौरान उत्तराखंड में खंडूरी सरकार के समय में एक लोकायुक्त पास, बिल पास किया गया था, जिसमें मेरी थोड़ी बहुत भूमिका थी और मैंने बहुत निकटता से आम आदमी पार्टी के वर्तमान नेतृत्व के साथ काम किया। इसकी बिना पर दोस्तों मैं ये कह सकता हूँ कि मुझे एक प्रतिशत भी यकीन नहीं है कि श्री मनीष सिसोदिया या आम आदमी पार्टी के नेतृत्व ने जो शिक्षा के लिए बजट तय किया गया है उसमें कोई 2000 करोड़ रुपए का घोटाला हो सकता है। ये मेरी निजी मान्यता है, इसलिए क्योंकि मैंने इन लोगों के साथ निकटता से काम किया है, मैं इनके विचारों से परिचित हूँ और मैं बड़ी ईमानदारी से कहता हूँ कि मेरे कई बार इनके साथ मतभेद हुए हैं, क्योंकि जिस तरीके से आम आदमी पार्टी का विस्तार हुआ उनसे मैं सहमत नहीं था और चूँकि ये मेरे मित्र थे तो मैं बीनी बिन मांगी सलाह भी इनको दिया करता था। पर आज जब मैं आपसे मुखातिब हूँ, मैं आपको तथ्यों के साथ कुछ बात बताना चाहता हूँ कि क्यों श्री मनोज तिवारी के दावे गलत हैं और राजनीति से प्रेरित हैं। पहली बात जानिए, पहली बात ये कि दिल्ली सरकार के सरकारी स्कूलों की दशा हम सभी जानते हैं और दिल्ली सरकार के ही नहीं, पूरे भारत में सरकारी स्कूलों की जीर्णशीर्ण स्थिति से, वहाँ के गिरते शिक्षा के स्तर से हर जागरूक भारतीय अच्छी तरह परिचित है। मैं खुद सरकारी स्कूल का पढ़ा हूँ, हालाँकि हमारे समय में प्राइवेट स्कूल्स की कम मान्यता थी और केंद्रीय विद्यालय जहाँ का मैं स्टूडेंट हूँ वहाँ की बहुत मान्यता थी। पर अगर आप प्राइवेट स्कूल्स से, प्राइवेट शिक्षण संस्थानों से सरकारी स्कूलों की कंपैरिजन करें तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं, आप में से अधिकांश मुझसे सहमत होंगे कि सरकारी स्कूलों में हम जैसे जो पढ़े लिखे लोग हैं, जिनमें शायद अरविंद भी शामिल होंगे, मनीष भी शामिल होंगे, हमें भी जब मौका मिलता है हम अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा देने के उद्देश्य से निजी स्कूलों में दाखिला कराते हैं, प्राइवेट स्कूल में नहीं। Though the fact is that we are product of government school. ऐसे में जो मनोज तिवारी ये आरोप लगा रहे हैं कि एक बहुत बड़ा घोटाला हुआ है, या विजय गोयल दावा करते हैं कि दिल्ली में ऐसी शिक्षा व्यवस्था में कोई आमूलचूल परिवर्तन नहीं हुआ है, मैं आपको अपनी बात रखने से पहले कुछ तस्वीरें दिखाना चाहता हूं जो दिल्ली के कुछ स्कूलों की हैं।
पहले सारे खड़े हो जाओ। उधर से आएँगे तो बनेगा फिर।
जो तस्वीरें अभी आपने मित्रों देखी, आपको लगा होगा कि ये किसी पंच सितारा होटल के स्विमिंग पूल की तस्वीर है, या जो आपने एक लैब देखी, कंप्यूटर लैब, जिसमें एयर कंडीशनर्स भी लगे हुए थे, आपको लगा होगा ये किसी पंच सितारा संस्कृति वाले हाई सोसाइटी के पब्लिक स्कूल की तस्वीर है। आपने क्लासरूम्स देखे होंगे और ऐसे क्लासरूम्स अगर आपने गौर किया होगा तो शायद आपको प्राइवेट स्कूल्स में भी नहीं नज़र आए आते होंगे। खासकर हमारे बाहर, दिल्ली से बाहर के रहने वाले मित्रों, जिन्होंने कि ये इस प्रकार के स्कूल, सरकारी स्कूल कभी ना देखे हों, उनके लिए ये बहुत सुखद आश्चर्य है, बहुत सुखद अनुभूति है कि ये स्विमिंग पूल दिल्ली के एक सरकारी स्कूल का है जिसे आम आदमी पार्टी की सरकार आने के बाद बनाया गया। ये स्विमिंग पूल आपने देखा, ये इंटरनेशनल क्वालिटी का स्विमिंग पूल था जिसका उद्घाटन दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और उनके उप मुख्यमंत्री श्री मनीष सिसोदिया ने किया। इसी प्रकार आपने जो लैब्स देखी और आपने जो चित्र देखे क्लासरूम्स की, जो कि किसी भी बेस्ट प्राइवेट स्कूल के क्लासरूम से कहीं ज़्यादा बेहतर हैं, वो सब राजकीय सर्वोदय कन्या विद्यालय विद्यालय के स्कूल हैं जो दिल्ली सरकार के अंदर संचालित होते हैं। दिल्ली सरकार के पास लगभग एक हज़ार नौ के करीब इस समय गवर्नमेंट स्कूल्स हैं। जब दिल्ली सर, दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार बनी, इन स्कूल्स की दशा और दिशा बेहद खतरनाक थी। जीर्ण और शीर्ण अवस्था में पुरानी बिल्डिंग्स में स्कूल चलाए जा रहे थे और टिन के शेड्स में स्कूल चलाए जाते थे, जहां पर बगल में कूड़े का ढेर होता था और अंदर बच्चे विषम परिस्थितियों में, बहुत ही खराब परिस्थितियों में स्कूल में पढ़ने आते थे। और जाहिर है ऐसे में बच्चे स्कूल में ना पढ़ाई कर पाते थे, ना उनको शिक्षक पढ़ा पाते थे। आम आदमी पार्टी की सरकार जब आई तो इन्होंने स्वास्थ्य और शिक्षा को अपने कोर फोकस में रखा। आप जानते हैं कि मनीष सिसोदिया ने जब अपना बजट पेश किया, वो दिल्ली सरकार के वित्त मंत्री भी हैं, तो उन्होंने अपने फर्स्ट बजट स्पीच स्पीच में ही गवर्नमेंट के शिक्षा पर एक्सपेंडिचर को दोगुना कर दिया था। और आज की तारीख में दिल्ली अकेला ऐसा राज्य है जहां शिक्षा पर राज्य के कुल बजट का 24 से 25 प्रतिशत खर्च किया जाता है। और यही कारण है कि दिल्ली में शिक्षा व्यवस्था में भारी सुधार आया है सरकारी स्कूलों की। कैसे आया है मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले मनीष सिसोदिया ने जब शिक्षा मंत्री के तौर पर कामकाज संभाला तो उन्होंने इसको समझने का प्रयास किया कि कहां पर दिल्ली के सरकारी स्कूल लैक करते हैं। उन्होंने पाया कि सबसे पहले इंफ्रास्ट्रक्चर में स्कूल्स की दशा बहुत ख़राब है, number two quality of teachers में, और नंबर तीन जो बच्चे एमसीडी के स्कूल से पढ़ के छठी क्लास में दिल्ली सरकार के अधीन स्कूलों में आते हैं, एमसीडी प्राइमरी एजुकेशन को दिल्ली में देखती है और उसके बाद छः से बच्चे दिल्ली सरकार द्वारा संचालित स्कूलों में, कंट्रोल्ड स्कूलों में पढ़ने आते हैं। तो उन्होंने ये पाया कि ये बच्चे जो हैं, जो एमसीडी के स्कूल से पढ़ के आ रहे हैं, इनमें से 80 परसेंट के करीब बच्चे बेसिक हिंदी तक पढ़ना नहीं जानते हैं अपनी मातृभाषा को। तो सिसोदिया जी ने सबसे पहले शुरुआत की टीचरों की ट्रेनिंग की। और आपको ये जानकर सुखद आश्चर्य होगा कि दिल्ली सरकार ने टीचरों को अपग्रेड करने की नीयत से, उनमें एक नई जिजीविषा भरने की नीयत से जो काम किया वो यह कि उनकी ट्रेनिंग सेशन शुरू करवाए जो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट से लेकर ऑक्सफोर्ड तक पहुँचे। यानी कि दिल्ली सरकार की सबसे पहली शुरुआत हुई 200 टीचरों से, जिनको मेंटोर टीचर कहा गया। ये मेंटोर टीचरों का सिलेक्शन किया गया। इन टीचरों को देश के ख्याति प्राप्त संस्थानों से लेकर विदेश में, सिंगापुर में, ऑक्सफोर्ड में, कई जगहों पर भेजा गया और वहाँ इनकी ट्रेनिंग भी। ये मेंटोर टीचर इन टर्न जब भारत वापस आए तो इन्होंने दिल्ली सरकार के पैंतालीस हज़ार शिक्षकों को ट्रेन करने का काम किया कि बच्चों को एजुकेशन की ओर कैसे आकर्षित किया जाए और इन बच्चों को किस प्रकार से, जो एमसीडी स्कूल से बच्चे आए हुए हैं, इन्हें किस प्रकार से अपग्रेड किया जाए, जैसे कि ये न्यूनतम पढ़ना लिखना तो पहले सीखें। मेरे पास कई रिपोर्ट्स हैं, मीडिया की रिपोर्ट्स हैं, आम आदमी पार्टी द्वारा दी गई रिपोर्ट नहीं है, जिनमें एक रिपोर्ट कहती है कि साहब the mentor teacher receive training in Mumbai, Bangalore, Jaipur, Ahmedabad and Singapore and then they were assigned to teacher to teachers at five to six school. These two mentors have trained thousands of teachers over the last three years. इनमें से एक शिक्षक का कह रही हैं, जब हम सिंगापुर से ट्रेनिंग लेकर आए तब से हमारा जज्बा ही अलग है, हमारे भीतर काम करने की शक्ति ही अलग आ गई है। ऐसे कई टीचरों के उदाहरण इस मीडिया की रिपोर्ट में दिए गए हैं। मेरे पास एक और रिपोर्ट है। ये रिपोर्ट कहती है कि इन तीन सालों में, साढ़े तीन सालों में या चार सालों में जो आम आदमी पार्टी की सरकार ने शिक्षा व्यवस्था में आमूलचूल परिवर्तन करने की शुरुआत की, उसका एक बड़ा फ़र्क और पड़ा मित्रों, और वो फ़र्क ये पड़ा कि Delhi government schools outperform private schools in academics. Delhi सरकार के बच्चों ने प्राइवेट स्कूल के बच्चों से ज़्यादा बेहतर प्रदर्शन किया है दसवीं और बारहवीं में। With 90.68 pass percentage, these schools outperform not only the private institutions but also the overall uh, pass percentage. Private institutions की दसवीं में पास परसेंटेज 88.35 परसेंट थी, यानी कि 100 में से 88 बच्चे ही पास आउट पास करते थे, जबकि दिल्ली सरकार में 90.68 पास परसेंटेज रही है लास्ट ईयर की। इसके अलावा ओवरऑल जो एवरेज है, देश का एवरेज है कि 83 परसेंट पास परसेंटेज होती है, दिल्ली सरकार के स्कूल्स ने उसको भी पार कर लिया। अब देखिए, मनीष सिसोदिया जी ने इन कमरों को निर्माण करने का जो शुरुआत करी, जो आरोप मनोज तिवारी ने लगाया कि इन कमरों के निर्माण में उन्होंने एक बिल्कुल पीडब्ल्यूडी के इंजीनियर सरीखा एक बताया मीडिया को कि साहब इतने स्क्वायर फुट का जो कमरा बनता है वो इतने रुपए में बनना चाहिए। उन्होंने एक एस्टीमेट भी दिल्ली सरकार का दिखाया आरटीआई के हवाले से। इस पर बड़ी रोचक जानकारी मैं आपको देना चाहूँगा और आप जो दिल्ली में रहते हैं वो इस सच को जानते भी हैं। आप दिल्ली सरकार के इन स्कूल्स में जाइए, जिन स्कूल्स को के रीडेवलपमेंट का काम आम आदमी पार्टी ने शुरू किया और ये 2800 करोड़ रुपए खर्च किए, ये केवल कमरे का खर्च नहीं था। जो मनीष सिसोदिया बड़े बार बार कह रहे हैं कि जांच बैठाइए, सीबीआई की जांच बैठाइए, मनीष सिसोदिया को अरेस्ट कर लीजिए। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि वो बहुत ईमानदारी से ये बात कह रहे हैं, बहुत उद्वेलित और क्रोधित होकर भी कह रहे हैं, क्योंकि उन पर लग रहे आरोप नाजायज हैं। इन दिल्ली स्कूल्स में ये केवल कमरा बनाने की कीमत नहीं है जो 45 से 48 हज़ार कमरे दिल्ली के स्कूल्स में जोड़े गए हैं, बल्कि उनके इंफ्रास्ट्रक्चर में है, उनमें एसटीपी प्लांट लगाने के लिए है, उनमें प्योर पोर्टेबल ड्रिंकिंग वाटर उपलब्ध कराने की चीज़ें हैं, उनमें बेस्ट ऑफ द फर्नीचर कराना के लिए पैसा खर्च किया गया है, हाई क्लास साइंस की लैब्स के लिए इक्विपमेंट मंगाए गए हैं, कंप्यूटर्स की लैब को इतना अपग्रेड कर दिया गया है कि वो विश्व स्तरीय स्कूल्स के कंप्यूटर लैब्स जैसी हैं। आप दिल्ली की सरकार के स्कूल्स में जाकर देखिए, मैं अपने अगले वीडियो में आपको प्रत्यक्ष तौर ले जाकर दिखाऊंगा अगर स्कूल्स हमें इजाज़त दे दें तो। इसलिए उनकी कीमत बढ़ी है। वो केवल एक सीमेंट का एक ती, तीन, एक स्ट्रक्चर नहीं खड़ा किया गया है जैसा कि मनोज तिवारी जी ने दावा किया है। अब आप जानकर आपको आश्चर्य होगा, मैं एक रिपोर्ट पढ़ रहा था कि इन स्कूल्स में जो पैसा खर्च हुआ है, आज स्कूल्स के पास, सरकारी स्कूल के पास, जिनमें हम और आप भी पढ़े हैं कई लोग, उन स्कूल्स में जो ब्लैक बोर्ड्स हैं वो स्मार्ट बोर्ड हैं, कंप्यूटर ऑपरेटेड हैं। मैं आपको एक स्मार्ट बोर्ड भी इन स्कूल्स में दिखाऊंगा जहां पर टीचर जो लिखेगा वो सेव हो जाता है और ब्लैक बोर्ड की तरह उसको मिटा दिया जाए, मगर जब टीचर चाहे उस डेट की वो जो भी टीचर ने लिखा हो वो वापस आ जाता है, क्योंकि वो कंप्यूटर मॉनिटर्ड बोर्ड है। और उसमें आप लाइव इंटरेक्शंस कर सकते हैं, लाइव वीडियो चैट कर सकते हैं। स्कूल्स में बेस्ट ऑफ प्रोजेक्टर प्रोजेक्टर्स दिए गए हैं और इंडोर एंड आउटडोर एक्टिविटीज़ के लिए स्पोर्ट्स को बहुत बढ़ावा दिया गया है। कुछ स्कूलों में लिफ्ट लगाई गई हैं, इमेजिन कीजिए सरकारी स्कूलों में, और स्विमिंग पूल्स बनाए गए हैं जो कि किसी लग्जरीज, ये लग्जरीज तो कई प्राइवेट स्कूल्स में भी नहीं है। तीसरी चीज़, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो मनीष सिसोदिया खुद कहते हैं, वो कहते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर शिक्षा क्षेत्र में आमूलचूल परिवर्तन के लिए केवल एक टूल हो सकता है, मगर अंततः शिक्षा कैसी कैसी दी जा रही है ये सबसे महत्वपूर्ण है। और जब मनीष सिसोदिया शिक्षा मंत्री बने तो उन्होंने एक और चीज़ अपने इंटरेक्शन के दौरान पाई, जैसा मीडिया रिपोर्ट्स कहती हैं, उन्होंने ये पाया कि ज़्यादातर टीचर्स जो हैं वो क्लरिकल कामों में लगे और विशेषकर प्रिंसिपल और एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ तो पूरी तरह स्कूल की मेंटेनेंस से लेकर छोटी छोटी माइनर चीज़ों में इन्वॉल्व रहते हैं। आम आदमी पार्टी ने एक नया कंसेप्ट निकाला और उन्होंने हर स्कूल में एक आउटसोर्स करके एक स्टेट मैनेजर की पोस्ट क्रिएट की। What a beautiful concept. Principal is not responsible for the white washing, for putting coolers and all these things. They have appointed a state manager. एक व्यक्ति को एक मैनेजर अपॉइंट किया जो इन सब कामों के लिए है। शिक्षक से सलाह करेंगे, बच्चों से पूछेंगे आपको कहाँ पानी पीना है, पानी में कोई प्रॉब्लम तो नहीं, बिजली सही है, एसी सही चल रहा है, लैब के कंप्यूटर सब कर सही चल रहे हैं। प्रिंसिपल को इन कामों से बाहर कर दिया गया है, वो एकेडमिक एक्टिविटी देखेंगे, स्टेट मैनेजर इस काम को करेंगे। मनीष सिसोदिया जी की आ, सरकार ने और उनके शिक्षा मंत्री बनने के बाद एक मिशन बुनियाद शुरू किया गया है। मिशन बुनियाद छुट्टी के दिनों में जब स्कूल्स में लंबी छुट्टियां हो जाती हैं, समर हॉलीडेज हो जाते हैं, तो कक्षा तीन से कक्षा नौ के बच्चे जो कमज़ोर हैं पढ़ाई में, उनके लिए एक्स्ट्रा क्लासेस लगाई गई, जिससे बच्चे अपग्रेड हुए। ये मिशन बुनियाद था। मनीष सिसोदिया, चूंकि उन्होंने मुझे एक बार बहुत पहले निजी बातचीत में बताया था, उन्होंने हैप्पीनेस करिकुलम शुरू किया। बच्चों को आप पेल देते हैं, रगड़ देते हैं, परसेंटेज लाओ, फलाना लाओ, गधों की तरह रटो। और हमने सुना, हम आप जानते हैं रटंती विद्या फलंती नहीं हम कहा करते थे, रटाई रट्टा मारो मगर परसेंटेज लाओ। खुशी नहीं थी। मनीष सिसोदिया ने हैप्पीनेस करिकुलम शुरू किया, एक नया करिकुलम जिसका नाम था हैप्पीनेस करिकुलम। और इसमें बच्चों के साथ 45 मिनट की एक क्लास होती है जिसमें टीचर और बच्चे एक दोस्त की तरह आपस में बात करते हैं, करप्शन के इशू पर बात करते हैं, वॉयलेंस, हेट्रेड, टेररिज्म जैसे मुद्दों को सुलझाने के लिए मेडिटेशन की क्लास बच्चों को दी जाती है, उनको मेंटल एक्सरसाइजेज दी जाती हैं, उनको मॉरल सिखाए जाते हैं, वैल्यूज सिखाई जाती हैं। और ये क्लास एक हैप्पीनेस क्लास है, एक अद्भुत ओपन वातावरण। मनीष सिसोदिया ने इसी के साथ पेरेंट टीचर मीट शुरू करी, जो कभी भी सरकारी स्कूलों में सुनने को नहीं मिलती थी। और हमारे समय में तो जब हम पढ़ते थे तो कभी नहीं होता था। जब सर नाराज़ होते थे, प्रिंसिपल नाराज़ होता था और हम शरारत कर देते थे, तब हमारे माता पिता को स्कोल्ड करने के लिए बुलाया जाता था। बहरहाल दिल्ली सरकार ने ये शुरुआत करी, दिल्ली गवर्नमेंट ने, शिक्षा विभाग ने, शिक्षा मंत्री ने एंटरप्रेन्योरशिप करिकुलम शुरू करा। ये एंटरप्रेन्योरशिप करिकुलम जो है ये कक्षा नौ से आगे के बच्चों को बारहवीं पास होने के बाद उनको किस दिशा में जाना है और उनमें एंटरप्रेन्योर की स्किल्स डेवलप हो सकें, वो अपना बिजनेस शुरू कर सकें, जो कि प्रधानमंत्री मोदी भी चाहते हैं कि रोजगार देने वालों बने, रोजगार मांगने वाले ना बनो। उसकी शुरुआत दिल्ली सरकार ने की है।
इसके अतिरिक्त जो क्वालिटी ऑफ the education है, वो दिल्ली सरकार की मेरे पास एक रिपोर्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट, ये भी एक मीडिया रिपोर्ट है, जो ये कहती है कि जैसे इन्होंने उदाहरण दिया है इस रिपोर्ट में कि राजकीय सर्वोदय कन्या विद्यालय वेस्ट विनोद नगर में आप जाइए तो वेस्ट विनोद नगर जो कि थोड़ा सा निचला स्तर का माना जाता है दिल्ली के लुटियन जोन्स और फ्रेंड कॉलोनी और इनके मुकाबले, जहां आम हिंदुस्तानी रहता है दिल्ली में, वहाँ का ये स्कूल एक बदरंग बिल्डिंग थी, घटिया इंफ्रास्ट्रक्चर था, पढ़ाई नहीं होती थी। अब आप इस स्कूल में जाएंगे, ये उन स्कूलों में है दिल्ली सरकार के जिसको अपग्रेड किया गया है, तो आज आप यहाँ एक बिल्कुल नया वातावरण पाएंगे। यहाँ स्विमिंग पूल है, यहाँ लैब्स हैं, यहाँ की प्रिंसिपल कहती हैं कि अब हमको गर्व होता है अपने स्कूल को। एक और चीज़ जो दिल्ली सरकार ने इन स्कूलों के लिए शुरू करी, उसका जिक्र भी मैं अभी इसमें देख रहा था, वो कहलाते हैं, एक नया कंसेप्ट है, that is, मैंने अभी इसको पढ़ा था, मैं आपको बताता हूँ। ये कुछ इतनी ज़्यादा रिपोर्ट मैंने इस, इसको मन, मनोज तिवारी जी के इस आरोप के बाद पढ़ी हैं, तो मैं थोड़ा कंफ्यूज हो रहा हूँ। ये एक टीडीसी एक कंसेप्ट है। इस कंसेप्ट में एक व्यक्ति को टीचर और स्टूडेंट के बीच में लिंक बनाने के लिए नियुक्त किया गया है। ये टीचर्स और स्टूडेंट के बीच में किस प्रकार का कम्युनिकेशन गैप होता है, इसको पता करके उस कम्युनिकेशन गैप को कैपेसिटी बिल्डिंग की नीयत से ख़त्म करने का काम करता है। ये जो टीडीसी है, ये टीचर डेवलपमेंट कोऑर्डिनेटर एक बिल्कुल नया कंसेप्ट है और इस कंसेप्ट के ज़रिए शिक्षक और छात्र के बीच की दूरी को काम करने का जो एक्सपेरिमेंट मनीष सिसोदिया ने शुरू किया, वो बहुत सक्सेसफुल रहा है। और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये दिल्ली सरकार का एकेडमिक, दिल्ली स्कूल्स का एकेडमिक परफॉर्मेंस बता रही है कि कितना सक्सेसफुल ये टीडीसी कंसेप्ट रहा है। इसी प्रकार से जो दिल्ली सरकार ने अपने करिकुलम में बदलाव लाने का प्रयास किया और जिसके, जिससे पहले उन्होंने मेंटोर टीचर्स की शुरुआत करी और इन टीचर्स को सिंगापुर, ऑक्सफोर्ड, आईआईएम्स में भेजा गया और उनको नई टीचिंग प्रैक्टिस बताई गई। ऐसा दिल्ली में या दिल्ली से बाहर किसी सरकारी स्कूल्स में, केंद्रीय विद्यालयों में, नवोदय विद्यालयों में कभी सुनने को नहीं मिला था।
टीचर्स ट्रेनिंग के लिए अगर एक टीचर हार्वर्ड जाता है, कैम्ब्रिज जाता है, सिंगापुर जाता है, तो आप समझिए वो खुद कितना ज्ञान अर्जित करके वो गुरु लाता है और उस ज्ञान को वो अपने बच्चों पर, अपने विद्यार्थियों को ट्रांसफ़र करता है। ये काम दिल्ली सरकार ने किया। <coughs> दिल्ली सरकार ने एक और काम किया, उन्होंने स्कूल की मैनेजमेंट कमेटी बनाई और इन मैनेजमेंट कमेटी में रखा पेरेंट्स को भी, क्योंकि दिल्ली सरकार के स्कूल डबल शिफ्ट में चलते थे और सेकंड शिफ्ट में माना जाता था कि टीचर्स आते नहीं हैं, बच्चे आते नहीं हैं, टीचर आधे में चले जाते हैं। इन मैनेजमेंट कमेटियों के आने के बाद इसमें बहुत बड़ा सुधार आया है। जो पेरेंट टीचर मीटिंग की शुरुआत करी और जो समर ट्रेनिंग की शुरुआत की, जब स्कूल बंद हो जाते हैं, जो जो बच्चे कमज़ोर हैं उनको अपग्रेड करने के लिए जो प्रयास किए दिल्ली सरकार ने, उसका रिजल्ट देखिए। साढ़े तीन लाख स्टूडेंट जो छः से आठ कक्षा के पढ़ नहीं पाते थे, उनमें इतना चेंज आया कि इन समर ट्रेनिंग कैंप्स के बाद वो कम से कम बेसिक नॉलेज को पा सके और आगे जाकर वो और अपग्रेड हुए हैं। और ये दिल्ली सरकार के नतीजे बताते हैं। तो मित्रों, मेरा कहना यह है कि आप आम आदमी पार्टी की नीतियों से असहमत हो सकते हैं, मैं भी असहमत हो सकता हूं, हमारे एक बहुत मतभेद हो सकते हैं, मगर दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार ने जो शिक्षा में अद्भुत काम किया है, जो प्रत्यक्षतः सबको दिख रहा है, और जो स्वास्थ्य के क्षेत्र में मोहल्ला क्लिनिक कंसेप्ट को लाकर आपने काम किया है, जिसको अब विदेशों में अप्रिशिएट किया जा रहा है, अन्य राज्य इसको कॉपी करने के लिए मजबूर हुए हैं, उसमें इस प्रकार के आरोप लगाकर कम से कम जो ऐसा अच्छा काम कर रहे हैं उनको डिमोरलाइज करने का काम ना किया जाए। भ्रष्टाचार के आरोप लगाना बड़ा इजी है और उसका एक वातावरण क्रिएट कर देना बड़ा इजी है कि मनीष सिसोदिया अपने रिश्तेदारों के साथ मिलकर दो, दो हज़ार करोड़ रुपए का घोटाला कर रहे हैं। पर यह समझिए, मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं, आम आदमी पार्टी की core team, and I would like to reiterate the core team of Aam Aadmi Party, जिसमें संजय सिंह हैं, अरविंद केजरीवाल हैं, मनीष सिसोदिया हैं और उनके कुछ और मित्र हैं, ये लोग कम से कम आर्थिक भ्रष्टाचार में शामिल नहीं हो सकते हैं। तो मैं मनीष सिसोदिया के इस दावे पर उनका साथ खड़ा हूं कि सरकार उनको या तो गिरफ्तार करे, उनके खिलाफ कार्रवाई करे, अन्यथा मनोज तिवारी या बीजेपी क्षमा मांगे। इस प्रकार के आरोप भारतीय राजनीति में अब रुक जाने चाहिए। आप क्रिटिसिज्म कीजिए, जेन्युइन क्रिटिसिज्म कीजिए, मगर कम से कम इतनी तो नैतिकता हो कि मोहल्ला क्लिनिक और दिल्ली के स्कूलों में जो आमूलचूल परिवर्तन, दिल्ली की शिक्षा व्यवस्था में जो आमूलचूल परिवर्तन आम आदमी पार्टी की सरकार ने अरविंद केजरीवाल के नेतृत्व में किया, मनीष सिसोदिया के डायरेक्शन में किया, उसके लिए दो शब्द तो सराहना के बोल दें। हम अपने अगले वीडियो में आपको उन स्थानों पर ले चलेंगे जहां पर ये स्कूल्स में अपग्रेडेशन आपको स्वयं देखने को मिलेगा। बहुत बहुत।